कार विच इकल्ली रेंदी औरत दा कतल कर दिता गया ते उस दा पती उसनू दो दिना तो लब रहा सी, पर ओ नहीं जानदा सी कि उस दी पतनी दी लाश उसे ही बैड़ विच पई है, जित्थे ओ बैठदा आते सोंदा है, एक अटना पूर्णे दे हडपसर विच कर रही है, मृतक औरत दी पछांट 24 साला सवपनाली उमेश पवार वजो होई है, पुलिस मुताबक सवपनाली दा पती उमेश पेशे वजो डराइवर है, ओ शुकर वार नू स्वेरे करीब 5 वजे सवारिया लेके बीड गय सन, जदो ओ काम तो कार वापस आये तक कार दा खोलेया अते देख्या कि उना दी पतनी कार विच नहीं सी, सारे पासे ओ लबन मगरों ओ किते वी नहीं मिली, ओ सत तरीक नू काम लई बीड गय सी, उसे दिन उना दी सवपनाली नाल आखरी वार गल होई सी, इस तो बाद उना दा अपनी पतनी नाल संपरक नहीं होया, उना दा दोस्त कार गया ताओ कार विच नहीं सी, उमेश नू अपनी पतनी दी चिंता होन लगी ताओ अगले दिन अठ तरीक नू बीड तो वापसकार आ गये, अपने दोस्ता अते परिवार वाल्यानू पुछया पर सवपनाली बारे कितो कोई जानकारी नहीं मिली, उमे अपनी पतनी दी एहालत देखके उसने पुलिस नाल संपरक कीता, इस तो बाद मृत का दी लाश नू पोस्त मार्टम लई पे जया गया, पोस्त मार्टम दी रिपोर्ट अनुसार सवपनाली दी मौत गला कोट के कीती गई सी, उस दी गर्दन ते नहुंदे निशान वी पा कार ये कहे के रुखदा सी कि उस दी कार विच लड़ाई हुंदी है, सारे गवांदिया ने दस्या कि ओ उमेश दा चाचा सी, पर पुलिस जांच विच सामने आया कि शक्की मुल्जम ओना दा रिष्थेदार नहीं सी, पुलिस ने अंदाजा लगाया कि सवपनाली दा कतल ना जायज सबंदा कारन होया है, सवपनाली दा पती उमेश पवार शिराब पीणदा आदी सी अते ज्यादातर कार नहीं सी रहिंदा, ओ एक कैब द्राइवर सी अते लंबे समय लईक करो बाहर रहिंदा सी, पुलिस इंस्पेक्टर ने एवी दस्या कि शक्की लंबे समय त तक फोन ते गल कर दे देखिया, जिस्तो बाद उस दी सवपनाली नाल काफी तकरार होई अते उसने गुसे विच आके सवपनाली दा गला कुट के कतल कर देता, उमेश अते सवपनाली दे व्यानू चार साल हो गए सन, ओ किराय दे मकान विच रहे रहे सन, जिसे मारत विच कतल होया उते ना तक कोई सुरख्या करमचारी सी अते ना ही उते CCTV कैमरे लगे होए सन, पुले से मारत दे बाहर सडक ते लगे CCTV दे मदद नाल इस मामले दी जांच कर रही है